नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स सब्सक्राइब करेंगे लिए सब्सक्राइब करेंगे अब हम ने साल की मलिका को चुनेंगे सब्सक्राइब करेंट कि एंटर्ण चुनेंटा स्ब्सक्राइब करेंगे लिए उन्हेंगे लिए अबावाब नित्यर चैनल्स पर गोग जो ए को प्रवारी कि टी टाल्बह से ने से फ्माड से डॉपद का और्ले रूम से दत्राम एफ, बार बाइपक को आप разб़ो एप, सब्सक्क्रामक कैं लो से चुतिके लेखेते हैं, य데 रहां? को स्जीन को बिए गशोका के हैं लुधशारन प्रेनीन नचुमे गाव तुम गाव में नचुदूम हम दोनों मिलके नचे और देके आप लूस्टब नचुमे गाव तुम गाव में नचुदूम नच्छू, मेम् दाफ़्तू, नच्छू, मेम् नच्छू चुनलो साथी जो पसंद करो जभी खेल शूडू करो कभी बंद दरो चुनलो साथी जो पसंद करो जभी खेल शूडू करो जभी बंद दरो समझे आप यूश्चप करूप करूप बंद दरो कल तो लाओ बाल, भाल & कल लाओ, कल लाल लभ जाल, बाल लाल, लजयो wha wage झाल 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 है झाल झाल समय में पिएक लगर। जसे को सुषके ब माखित ज़से पो प्रियुक दे आप एक बार मेले जा, वहां मेरा टेबल बुक है, और में एक फोन कर के आता हूं वाल पी अंकमना See you All right Oh thanks Oh it was very nice, how have you been? Why? Yeah, that's what he told me, but you know I didn't believe it Ahahahahaha Please sit down Haah Finno, मेरे लेक ट्रिंक लेकराना, please My pleasure, Zareena Thank you झाल बबख्सकर पारा बमखी एंगा एंगारा जो एंगरा एंगरा, है। विने शिर्वास्तव की पार्टी में मेरा नाम जरीन मलिक है और मेरा इंदर सक्से में प्लीज रूमीटी दे किंग फ्लाज पॉर दे क्वीन ब्यूटी थेंक यू लेकिन वो जो आरहे है न वो ग्लास लेकर वो बहुत ही मश्यूर बॉक्सर है अजया हाँ तो मैं आपसे कह रहा था कि जैसे ही डेविड वहाँ पहुंचा घुलायत डर के माँड़े पीड़े आप बैठी मैं आपके ले डिंग दो देखो मिस्टर मैं सब देख रहा था फिर जूल गले पढ़ने की कोशिए मत करो तो यहां से ड्रिंग लाने की तुम्हे कोई जरूद नहीं वा जनाब यह कैसे हो सकता है ड्रिंग तो मैं ही लाँगा बैठी देखो मिस्टर विनु प्लीज पहचाओ प्लीज मुझे ड्रिंख उनने चाहिए तुम इसे कैसे पहचानती तो क्यों? यह एक नमर का लुच्चा प्लेबॉइ मैं क्या जानू मैं तो अभी भी इससे मिली हूँ मैं नहीं मानता देखो मैरे मेरे मेरे से कह दूँगा कि तुम हाँ हाँ कह देना मुझे धंकी मत दो मेरे दिल जिससे चाहएगा मैं उससे मिलूँगी यह द्रिंक लेडी Mr. Potato Chips लेडीज को शराब ओफर करने का तरीका यह है कि हरकन आये तुफान आये बुचाल आये लेकिन ग्लास से एक बून शराब भी न चलके और चलके तो काइदे से चलके यह मैं प्लास प्लास कि अजिए फ्रीज न चलके तो कि वड प्लास कि वाद से चलके लेकिन जलके यह वे लेकिन लेकिन कर Также विंदे को पुख ुख आए इ постоянно का का happen चुजा ये जो चुजा ये इंदे अ वो इंदे तो उड़ चुजा हुख Shots बुच सिधा हो जाओ, बाद में दूशर को सिधा करो. इसको क्या है? छोड़ी साब को हाथ? नहीं. आँ, मज़ागी है. नहीं, बबुराम, और सिधा हो जाओ, इससे काम नहीं चलेगा. बिल्क उठी, छोड़ी साब, छोड़ी साब, छोड़ी साब, उठी एक प्यारा भाजगे, मौहमा जी छे मर्दभाप उच चुके हैं. आपी न्यूया, बाबुराम. हैपी न्यूयाँ, छोड़ी साब, हैपी न्यूयाँ. आपी न्यूयाँ, छोड़ी में पुरेणा जादे हैं. आप! जैम्मेसी गिरेखावा, बोदम बादे बतारा. जी मिल्दरों जी मिल्दरों, जी मिल्दरों. बहुत करना, बहुत करना. आई बबराम! जी? तुने मेरे फिसके, पीक्या? जी नहीं साब जी नहीं साब क्या नहीं पी तो सीधा कैसे साब आप सबको तो मालूम है बगार पी हम लड़ खड़ाते हैं आज New Year's Day है बाहर से बहुत आज में आने वाले हैं वो लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे इसलिए थोड़ी सी पीजी ठीकिये न साब बोलिये न? ठीकिये न? साब बोलिये न? Happy New Year! आचा, ठीका, ठीका, ठीका इंदर! मामा जी, आगे! अब होगा! क्या होगा? अब कुछी देखेंगे उठे Happy New Year, मामा जी मेरा New Year इतना happy शुरू नहीं हुआ है अंदर क्यों क्या हुआ? आज सुभा ही कुछ लोग तुमारी शिकायत लेकर आए थे कल रात होटर में क्या किया था तुम्ने? वो तो उन्ही लोगोंने बता दिया होगा ये सब तो होता रहत है मामा जी आखिर तुम अपनी हरकतों से कब बाज़ा होगे? शरीफ खांदान की लड़कियों के पीछे तुम तुम हाद दोकर पड़े रहते हो क्या? क्या का आपने होगे? शरीफ? खांदान? लड़कियां? फिर वही बात चेड़ दी तुमने एक फूल हो गई मुझसे तो क्या जिंदेगी भर उसके ताने देते रहोगे मुझे? नहीं मामा जी, नहीं मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं और सच बुचिये तो शिकायत मुझे किसी से भी नहीं मैं तो इस खोखले समाज को जरा नजदीक से देखने की कोशिश करनो देखने का ये तरीका छोड़ दो इंदर तुम तु जानते हो कि इस दुनिया में तुम्हारे सिवा मेरा कोई नहीं है तुम्हारे पिता सिर्फ मेरे बैनोई नहीं थे मेरे दोस्त भी थे आज जो लोग आये थे काफी खतरनाक मालूम होते हैं तुम्हे मारने की धंकी देगे हैं मैं अपना वर्ल्टूर कैंसल किये देता हूँ नहीं मामा जी आप जरूर जाए पहली बार तो जा रहे हो में मैं वादा करता हूँ कि आपके आने के पहले कतल नहीं होंगा मैं एक शर्त पर जा सकता हूँ कि 6-8 महीने जब तक मैं वापिस ना आ जाओं तुम परताबगर जाकर रहोगे परताबगर? वहाँ जो अपनी इंडिस्ट्रिल कॉलिनी बन रही है उसका काम वक्त पे खत्म करता है लाखों का सवाल है और ख्याल रहे कि तुम भी उसमें आज एक भागीदार हो हाँ मामा जी वह सब ठीक है लेकिन परताब कर क्यूं? तुम्हारे पिता जी की तो वहां 12 साल तक पोस्टिन रही है और कॉलिज की दिन तुमने भी भी गुजा रहे है हाँ मामा जी इसलिए तो मुझसे ज्यादा और कोई नहीं जानता है कि वह कितना उंगता फिनकता शहर है हम् संध्या मामा जी मामा जी अगर यह शर्त पूरा करने से आपको खुशी मिलती है तो ठीक है पूरा करूंगा चला जाता हूं पतापका हाँ मैं शर्त रमा से मिलकर आती हूं अरी जी थकी हाँ अरी आई हो हात मू धोलो फिर जाना ओ हो हात मू तो ट्रेंज शोतरने से पहले ही धोले थैं अभा संवान शावालिजे खाई लाँ शावान लाँ यालुँ, रुदूप भिन हुटन倒ु भुटन का इपरं का उनलrdime तो फ्रेम पट से लिखा जा रहा है तो तो आई मुर्दी अभी आई हाई ला, क्या गर्मी है यहाँ हमारे बाह है न, नैनी ताल में जा अपका मौसम हो रहा है, रमा में क्या बताब अच्छा, तो दो ही महिने में आप नैनी ताल वाली हो गई हाँ अरे तेरा अभी कुआरा पिंडा है, तू क्या जाने नैनी ताल का मतलब अरे रमा, मौसम तो दिल में, और आखों में, और हूटों पर और बाहों में होता है, मेरी जाए तेरा देंटिस्ट में यहाँ तेरे पान खाने पर तुझे डारते नहीं डाठेंगे? अरे मैंने तो उनको भी पान खाना सिखा दिया है जाबाश, बहुत अच्छा किया तु लिख्या रही थी? फिर भी? कभी था क्या? तू तु तु तुझे भी लग गया यह रोग? तेरे दूला भाय को भी शारे का चस्का पढ़ गया लेकिन देंटिस्ट है ना, तो सिर्फ मेरे दांतों की तारीफ में लिखा करते हैं शेर पागर अल्ला कसम रह मा शादी होती है बड़े मज़े की चीज़ मैं तो आज ही उन्हें ख़त लिखने वाले हूँ कि तुम जल्दी से आज़ाओ बस आये, एक ही मुसीबद देरे घर में वोगाजान तुने रख सुना मेरे लिए बाहर फेकना चाजान कैसे है एरी वैसी है देखना मा, जब तक अब्बू का इलाज चलता रहेगा ना, कोई फाइदा नहीं होने वाला कि मैं जरा सी इधर उदर हुई नहीं कि चश्म चरातर बैठ जाते हैं अचा अब अपनी सुना कैसे गुजर रही है यह शायरी वायरी क्यों शुरू कर दी तुने तो और क्या करती तेरे जाने के बाद बिलकुल बोर हो गई कैलंडर ना देख रूतो तो अबस्तर जी क्या बुरे हैं आरे वह अपने पंडिक प्रेम प्रकाश्त्रवेदी साहब आते जाते तो होंगे रमा रोज बीला नागा सुबह आट बजे और शाम को चार बजे अच्छा फिर तो मान या ना मान शकर तेरा ही है शकर मेरा ही है आंक उठाके देखते हैं नहीं मेरी तरफ बाप की सलक समझ रखी है क्या कब से हौन मेरे बाप की सलक होती तो तू इतनी जोर से हौन नहीं बजाता है अरे प्रकाश रंगीन चश्मा उतारे बिना ही पहचान लिया है तू अभी तक इसी शहर में साड़ रहा है पर तू या क्या कर रहा है मैंने तो सुना था तू दिली में कॉन्ट्रेक्टी कर रहा है उसी सिलसले में तो यहां आना पड़ा वो दिली के मामा जी है ना उन्होंने यहां पर इंडस्ट्रिल कॉलनी बनाने का ठेका लिया हुए मुझे ओवराल इंचार्ज बना दिया है कॉलेज के यारों में से तू ही पहला मिला है वो तो आया है मगर आप जाने वाले हैं चाह मतला अरे आप पर आद बबला हो गए अरे बई सब काम पूरा करना चाहिए ने एक काम वज़ूरा छोड़कर दूसरा काम क्यों लेते हो कान पगड़ता हूँ इस पार मजा लेजी मैं क्या कर सकता हूँ पूछ भी कह दीजे कह दीजे मिरी धरम बतनी गुजर गई है और एक धरम बतनी तो कुछ साल पहले गुजर भी चुकी है गुद्वानिक सर गुद्वानिक सर अई गजामला क्या ख़बर क्या बताँ सर बड़ी मुसीवत में फस गया मुसीवत? जी वो अभी कुछ बंदरा दिन हुए बैठे बैठाये मेरी घरवाली का हाठ से भोगया सर सरकार को लेकर देता हूं कि एक सब कंट्राक्टर की पत्नी की गुदर जाने के वज़े से कौनी वक्त पर तयार नहीं हो सकती जो नुक्सानों को बाप रती है मात मर जाएंगा सर, मैं मर जाएंगा आप क्यों मर जाएंगी जब मरने के लिए आपकी पत्नी मौझूद है चूट जोत बोकटे वे शर्व नहीं आती आपको अभी आपके घर से रहा हूं आपकी पत्नी नहीं मुझसे कारके आप यहां सुलिस्टर साथ से कई इंगे कि इस लीगल कालीबाइ शुरू करें इस वख मत राय किजे चाहिए जाहिए आज़ा अभा परकाश अरे वो सिमेंट कर किया हो अधी तो 15 दे पहर नहीं मिश्चेकता सर इतने साथ से अभ मेरे साथ काम कर रहे हैं तीन दिन के अंदर ओपरमेट आजाना चाहिए, संजे? अभा परकाश अभा चला मादू साथ अभा इंगर जी मादू साथ, आई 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 मादू साथ आई मादू साथ आई मादू साथ आई मादू साथ ज्यानस हाथ हाथ फाथ झाला कल रात कुछ ज्यादा हो गई थी जाले, देखा न, तुम भी तो कोई और नसर आ रहे हूँ अरे, तुम तो वाके में कोई और हूँ, फिर कोई बात नहीं, एक सिगर्ट दोगे? जी मैंने पीता, तो इसमें खबराने के क्या बात है, यही तो था, यही तो था, यही तो था पैकेट यह अंदर वो और हुरत थी, मिना मतलु बढ़के उसको तिरोगी गई नहीं था? मैदम की हालत जाना राख नहीं थी सर अरे तो उठाके ठेक क्यों नहीं दिये आपने? जाने राख नहीं थी तुम गई नहीं अब तक? सिगर्ट का पैकेट नहीं मिल रहा डालिंग मैने कहा तुम गई क्यों नहीं अब तक? रात को तो तुम ऐसे नहीं डाड़ते यह रात नहीं दिन है चलो कपड़े पैनो अफिशल दिर्वाज़ से निकल दा सुनो एक दो सो रुपया एडवांस मिलेंगे मुझे नई परफ्यूम लेनी है यह लो और जाओ फिर कब आओ? बढ़ा दूगा यह लगा अगाश चला बाहर जाके बागी से बेटे यह बात करने की चैनी माश्या जाओ अची चली अची चली अची चली अरे-अरे कौन है बैई? हाथ तो किसे लड़की का लगता है अब सवाल यह है कि उन पांच लड़कियों में से यह किसका हाथ है जिन्हें मैं जाता हूँ पांच? हाथ यह बत पहले बताई यह पांच कौन चार तू और एक रमा खरभाई बिटा जरत देखू तो लेला बिटिया को ससुराल में खाना वाना ठीक से मिला है यह नहीं अरे चाजान मैं तो इतने मोटे हर्पों में लिखी गई हूँ कि बिना चश्मे के भी आराम से खड़ी जा सकते हूँ सर् आओ आओ प्रकाज आओ नमस्ते जी अरे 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 अच्छाना के रहा न कि हासने का दोरा क्यों पड़े गया वई अंदा भाई जान अरे लेला लगता है किसी ने आपसे कह जिए है कि आप नेचे जेखते भी ज्यादा खुबस दिखाय देते हैं मेरी बात सुनिया जिन्दे की कदमों में नहीं, सामने होती है आओ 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 प्रकाश आओ बेठो वह प्रूफ आज देखके खतम यह कर दो, जी भई मैं तो साफ को हूँ, तुम्हारे नमस्ति जी तो बस कहे काम से बोल रहा मैं चाजान से कहकर शादी की बाद पकी करवा लू देख लेला, मैं प्रकाश देखे इज़त करती हूँ, सिर्फ इज़त और कुछ नहीं अरे, फिर तो इसे साफ की नहीं कह देथी, क्यों यानाय करे मैं क्यों कहूं, वह आपने मर्जी से आते हैं पिता जी के आत्मका था लिखने मेरे लिए थोड़े आते हैं आज फी रोज जैसा ही हुआ क्या ऐसा नहीं हो सकता कि बात मुझे कहनी न पड़े और हमाजी समझ लें कि रोज पिना नागा ठीक उसी वक्त मैं सिर्फ टिक्टेशन लेने या एक पहली चाय पिने नहीं आता यही बाते नपक इनी शब्तों में मैंने कल भी लिखी थी और शायद कल भी लिखुआ द्या शंकर तुम अपनी आखों के साथ बड़ी ज्याती कर रहा हो नहीं तो क्या जब भी मौका मिलता है चश्मा चड़ा कर बैठ जाते हैं पढ़ने के लिए यह तो बड़ी जलत बात है द्या शंकर तुम पढ़े लिखे हो टाक्तर का कहना मानना चाहिए बेटी इनकी आयनक तुम किसी बैंक के सेफ डिपासिट में रखवा दो और यह अभी ले आओ अबू मैं में चरी जाओ नमा साथ हाँ हाँ अलचिया से चाय के लिए कहती जाना सैकरीन दीजे सैकरीन बेटी कभी कभी चीनी वाली चाय पी लेने से नुकसान नहीं होता आपको डाइबिटिस है ना दूसरों को परेज बताते हैं और खुद बतपरेज ही करते हैं अरे ये बड़े लाल्ची है रमा कल घर के पिछवाड़े खड़े लब लब मलाई बरफ खा रहे थे हमने देखा देखा देया शंकर मिया शमशुत्दीन कह रहे थे जन्नत में मलाई बरफ मिले जी नहीं अरे तुझ जैसे गुनागार को तो जन्नत में कहां जगा मिलेगी? पिता जी, हम दवाई लेका आते हैं जाओ बेता, जाओ, जाओ दियाशंकर, बच्चों के सामने मैंने कहा नहीं तुम्हारी आखों के हालत बहुत ही खराब है मैं जानता हूँ कबीर, मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ मैं जानता है मैं प्रधऑ मैं मैं जाड़िया हुआ, उरीजा हुआ, इसना आज़ाना नहीं आपने याद अविने सिर्वास्त्र की पार्टी में हम आखें तो गजगज बरकी हैं हम आपको डेटा शलमा दिखाए दे अरे नाराज होने की क्या वात है नाम में क्या रखा है चलिए इसी बहाने मुलाकात होगई आप दोनों कहा जारें में आपको कहीं छोड़ दू आईवे जी नहीं अरे ये कैसे हो सकता है ऐसी चिलचिलाती धूप में आप दोनों के खुबसूरत गोरे चेरे काले पड़ जाएंगे आयाय बठे जूते खाने हैं क्या जी जूते खाने हैं क्या चल बात क्यों बढ़ाती है इन लोगों के गारी जितनी बड़ी होती है तमिज उतनी ही चुटी चल तू तू तो लखनौ जा रहा था अरे गोली मार लखनौ शहर को यार आज तुम्हें अरे काका तुम्हें तक यहीं जा में बढ़ा जाएंगे ऐसा करो एक गर्मा करम प्याली चाय पिला दू अभी लाया तो हुआ क्या यार प्रकाश आज तेरे इस फटीचर शहर में मैंने दो खुबसूरत पड़िया देखी सोचा लिफ्त दू लिफ्त की बात सुनते ही जो जाड़ पड़ी आपकी गाड़ी जितनी बड़ी है उतनी ही छोटी आपकी तमीज लेकिन दूशे लिफ्त देने के जुरूत ही क्या था है हमा कमाल करते हो यार जिल मिलाती धूप में दो खुबसूरत लड़कें जुलस रही हो और अगर उन्हें लिफ्त न दी जाए तो इतनी बड़ी गाड़ी रखने का फाइदा क्या है है वैसे एक बात का हूँ है यह लिफ्त शब है तो बड़ा मामूली सा लेकिन कमाल का है तुमने किसी लड़की को के लिए जाते वे देखा कार रोकी और लड़की से पूछा मैं आपको कहीं छोड़ दूँ जवाब के इंतजार किये बगारी तुमने गाड़ी के दरवादा खोड़ दी अगर लड़की ने नकरा किया तो समझो बात बन गई वो लड़की अवारा है और अगर वो अवारा नहीं है तो या तो शुक्रियादा करके वो इंकार कर देगी या फिर गाड़ी में बैठ जाएगी अगर गाड़ी में बैठ गई तो अता-पता पूछ लिया बस फिर बा प्पडीचर शहर में दो परियां कहां से आगे एक घरारा दुपटे पंडब्बे वाली थी और एक साड़ी वाली थी मैं साड़ी वाली में जादा इंट्रेस्टिक हूँ अपना इंटर्स कहीं और लगा वह दालने के लगी तेरी अरे दाल साली है तो गले की कैसे नहीं पंडे जी नोटों के इंदन पर तो पत्थर भी गल जाता है नाम पता बदा कर देखिए दो हफते के अंदर-अंदर अगर उसकी मुलाकात अपने बेड्रूम में आपसे न करवा दी तो शर्त एंदर छोटी शहर में रुपया अप या आदमी से छोटा ही होता है तब तो तुने रुपय का कद नहीं देखा बेटा मैं लंबा हो ना लड़कियां सीड़ी लगा करके मेरे टॉप पॉकेट में घुसने के लिए आपस में जगड़ती है मैंने कहा ना रमा जी इसी लड़की नहीं है रमा जी जिन से आज तरी मुलाकात हुई थी वो अपने प्रोफेसर शर्मा की बेटी रमा जी है अच्छा अच्छा और वो फिसलने वाली नहीं है तुझे इन रमा जी पर इतना यकीन क्यों है तेरा कोई चक्रोकर तो नहीं है बाई बता देना मैं लखनाओ चला जाओंगा मेरा कोई चक्रोकर नहीं है मगर मगर तब फिर अपने मगर को जेब में तैय करके रख लगाता है शर्त हार जाएगा तो क्या हुआ लगा ले मैं हारा तो हजार दूगा जीता तो रुपया लूगा क्यों दर गया हारा तो एक रुपया दूगा और जीता तो एक रुपया दूगा प्रगास यह ठीक है कई लोग जीवनियों में छोट ़ोलते है लेकिन मुझे छोट किसी रूप मे पसंद नहीं रहे प्रगास यह बुझया सच्ची है मैं अंदर आ सकता हूं, सर अरे प्रगास, तू यहां सर मैं अंदर आ सकता हूं हाहँ आण यह कॉन है, प्रगास सर ये इंद्र है, इंद्र सक्सेना, मेरे साथ पढ़ता था तुम वही इंद्र हो ना, जिसे मैंने क्लास से निकाल लिया था हाँ सर, और उसे दिन प्रतग्यां की थी कि अगर इस जीवन में किसी लाइक बना तो एक दिन आपके चरण चुने जरूर आउंगा पिछले दिनों किसी काम के सिल्सले में कश्मीर गया था ये आपके लिए लाया हो एक क्या है? एक मामली से शौल है अरे, ये तो पश्मीन लगता है जिया इतना महिंगा तोफ़ल आने की क्या दूरूरत थी भई? इतना महिंगा कहा है, सर ये कोई तीन-चार हजार का होगा तीन-चार हजार? अचा-चा, बैटो, बैटो तुम यहाँ हो तुम करते क्या हो? जी, बिल्डिंग कंस्रक्शन में हो, सर अचा, कितना कमा लेते हो? कोई बनी टकी आन्दी ही नहीं है, सर किसी साल 14-15 लाग में जाता है और किसी साल तो 5-7 लाग भी मुश्किल से मिलता है अचा, रमा, रमा कितना पैसा करते क्या हो? बचता कहा है, सर सब कुछ तो टैक्स में चला जाता है अब देखी न, इंकम टैक्स देता हूँ प्रफेशनल टैक्स देता हूँ, एंटर्टेन्मेंट टैक्स देता हूँ, अक्यूपेशनल टैक्स देता हूँ, उसके बाद हेल्थ टैक्स, रोड टैक्स, मोटर टैक्स, ये टैक्स, गो टैक्स, टैक्स ही टैक्स देते रहता हूँ, सर अरे रमा, ये इंदर है, मेरा पुराना स्टूडेंट है, आज कल बहुत बड़ा बिल्डिंग कॉंड्राक्टर बन गया है, और ये रमा है सेर, इन लोगों से तो कल बड़ी मज़ेदार मुलाकात हो गई, ये लोग धूप में खड़ी थी, मैं तो पैचान गया, मैंने गाड़ी रोकी सोचा इने लिफ्ट दे दूँ, बस सर वो जाड़ पड़ी कि क्या बताओं, मैं तो दुम दबा कर भागा हूँ हाँ से प्रकाश कैसी मज़दार बात है, आज जनम दिन है रमा का और तोफा मिल रहा है मुझे, आज रमा जी का जनम दिन है, आज देखो इंदर, आज रात को तुम खाना है, यहाँ खाना हाँ, जरूर खाओंगा सर, लेकिन इस समय आगया चाहते हूँ, आप लोग काम कर रहे थ जरूर दाल में कुछ काला है, जबी न, सुना नहीं, फिताजी का स्टूजन था, अरे यह सब बहाना है, यह तुछ पर लुट गया है, मुझे पर क्यों, उजन तुभी तो साथ थी, अरे रमा, मुझे पर लुटने वाला तो कपका लुट चूका, आज ये, देखिए, पूरा साथ, ये सब काम पांच बिजे से पहले हो जाना चाहिए, और आँ देखिए, यहां पर एक बहुत बड़ा पंडाल लग जाना चाहिए, उपर, ऐसा कमाल दिखाईए, कि देखने वालों के मुझे से वाल निकल जाए, जरूर, ये सब क्या हो रहा है, मैं तो जा रह ये कह रहा है कि कोई खिद्मत का मौका दीजिए, तो मैंने सोचा इने खिद्मत का मौका दे ही दूँ, लोग भी देखें, और और कहाए, कि हा, ये हुई कोई पाटी मेरे बर्दे पार्टी लोगों के लिए नहीं दिजी, अपनों के लिए होती है, और उनके लिए पंडाल के जुरूत नहीं है अध हो गई, यानि कि आप अपनी सालगेरे पर मुझे खुश होने की इजाज़त भी नहीं देंगी खुश होने के लिए पंडालकी क्या जुरूत है, दौलत का दिखावा मुझे बिलकुल अच्छे नहीं लगता आपकी मुस्कुराइट बहुत खुबसूरत है प्रकाश जी, लेकिन हर आदमी अपने तरीखे से खुश होता है, मेरा और कोई मतलब नहीं था आई खासब सुनिये, पार्टी में आना मत बोलिये तू सलामत रहे हाया अच्छे पहले तूही बिसमिल्ला कर ले, जूख ले कभीर नहीं आये लैला चाजान, मरीज के घर के लावा वो कई भी टाइम पर नहीं पहुंच ले अभी आते होंगे जनम दिन मुबारक हो, बहुत बहुत शुक्रिया बैटे आये लैला, मैं अभी आया आया, मैं समाल देती बाई यहां कोई पानवन कालता है? अमाजी, आप तो काईये ना? जरूर, जरूर यह लीजे जरुदा जी तिराओ, जी तिराओ नमस्तर अमाजी नमस्तर जरुदा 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 सब करने भी आता है सुनीए जी आप इसे वापस लीजाए क्या बुरा मत मनलंदर जी मुझे जूईलरी का शौक ही नहीं बिला बजय यह घर में पढ़ा रहेगा मेरे ले तो कूई पूल या किताब काफी है प्लीज नमस्ते रमा जी, शुब कामनाओं की साथ, क्या है, कवीदा की किताब है, अरे, बहुत बहुत धन्यवा, आये न, आदे रिंट के बाद जरूर आना, आउंगा तो जरूर बेटा, रमा, रमा, जी, पिता जी, अच्छा, ग्यारा बच चुके हैं, तु ठीक, ग्यारा बज़े पैदा हुई थी, इसलिए तेरे जनम दिन पर में ठीक, इसी वक्त तुझे आशिरवाद देने आता हूँ, अच्छा, पिता जी, आपको अफ्सूस नहीं होता, कि बेटी की जगा अलब बेटा होता, बिल्कुल नहीं, सीता, सावित्री, सरस्वती, सब बेटियां ही तो थी, मैं आशिरवाद देता हूँ, बेटे, तु जिन्दगी में कोई काम ऐसा ना करे, जिससे किसी को भी दुख पहुँचे, क्या लिगा जा रहा है भाई, अरे तू, हाँ बेट, बजट बिना जा रहा क्या, बजट, हाँ और क्या, तूने तो यह सोची लिया हुगा, कि शर्ट तुम्हे आज हार गया, क्यानी, तुझे एक रुप्या मिलेगा, शायद उसी को खर्च करने का पजट बना रहा है, इंदर तू तो बस, अरे जिस दिन यह शर्ट लगी थी, मैं तो उसी दिन जीती है, नहीं दोस्त, मैं यही कहने आया था, कि न तो अभी मैं शर्ट हा रहा हूँ, और न तो जीता है, प्रकाश रुप्या भेस भी बदलता है, क्या हो गया तुझे, क्या अंचन बख रहा है, अब तो जिद की बात भी आन पड़ी है, गुनाइट, अबराद के भी मैं अबराद के लिए बात वारत के लात भी मैं बख्या रहा हुआ है, पर रहा है! क्या है? दंदlor साहब, द्रक्टर साहब高 नमस्ते द्रक्टर साह है द्रक्रादा पर गृए और वकने नीख गे findet इसलोग मैं है गत क्ये दो दीक शब्जाश, रिह यह री मिल सोट है गती क्यान से स्पॉजवड़ खाह। आये, आये, बैठे, बैठे, सुना है, कर आप कोई नेखलिस लाते रमा के लिए, तब तो आपने ये भी सुना होगा कि उन्होंने उसे लगबग घुमा के मेरे मुँपे फेंगती है, अच्छा आप तो उनकी सहेली है, नसनस जानती है उनकी, बदा सकती है किस चीज में दिल मैं नहीं जान थी, इसलिए मेरे से पंखा जल रही थी, इस मैगजीन में उसके एक नजम छपी है, पेज नंबर 16 देखिए, बिचाई नजमी लिखती है, लेकिन पढ़ने वाला, तारीफ करने वाला कोई ने, एक बार चाजान को दिखाई भी, तो उन्होंने तीन सो तिया ने शायर की जबान पर इतना रचाव तो नहीं होता, और आप न उसे नया कैसे मान लिया, अरे धेर सारे नजमी लिखी है, लेकिन सब के सब, नोट बुक की कबर में बंग पड़ी है, लेला बेन, बेहन कह सकता हो ना, यहां, क्यों नहीं, लेला बेहन, मैं उनकी सारी कवि कविताओं की कौपी उससे दे क्यों, अरे दे दी तो कौन से खायमत आ गई, तेरा भी कमाले यार, नमस्ते जी ओ, चाजान तरी शारी को लोकिस न करे, तो भी तो खाफा, और यह बिचारा तरी शारी को पढ़के, तो भी तो नाराज, फिर भी, फिर भी क्या, वो बिचार तुमारी नजमों का अपनी नाम से थोड़े शपा देगा, मुझे ये कविता का कलेक्शन चपाना है, अच्छा, कविता भी जुरू कर दी, नहीं यार, कविता मेरे बस की बात नहीं है, तेक, ये किताब मुझे चार दिन में चाहिए, चार दिन में, अरे, कंपोजिंग हो अरे, मगर सुन तो, कापी कितनी चाहिए, तेक, एक भी चलेगी कविता क्विता क्विक क्विन क्विता नमस्ते, नमस्ते, आप इस तरह मेरे कविताओं की कॉपी क्यों लेगे थे, उसी को तो वापस करने आया हूँ, उस दिन लेला बेंके हैं आपकी एक कविता पढ़के मुझे शिरहा नहीं गया, इसलिए मुझे माफ कर दिजी, नमस्ते, कर दो कर दो कर दो बाला, आपकी आवास भी आपकी कविताओं की तरह हैं, बहुत सुनदर आप उस दिन कीताब दोने के बाद भागत हो गय थे? इसलिए कि मैं जनता थे कि आपको ये जरूर बुरा लगएगा कि मैंने आप से पूछे बगए आपकी किताब चपा दी, इसी डर से, मैं अच्छा, तो आप दरते हुई हैं, जी हाँ, आप जैसे कलाकारों से खास करके, आप मुझ जैसे साधारों लोग तो हैं नहीं, मेरी मामूली कविताएं इस तरह छपाने के जुरूत क्या थी? मामूली कविताएं? रमा जी, आप अपने आप को पहचानती नहीं है, मैं कलाकार तो नहीं हूँ लेकिन कला के बारे में थोड़ी बहुत समझ मुझ में जरूर है, आपकी ये मामूली कविताएं, चिंगारियां हैं, देखेगा एक दिन साहित जगत में आग लगा दिंग, पागल हैं आप? नहीं रमा जी, अगर मैं पागल हूँ तो मेरे साथ और बहुत से लोग भी पागल हैं, ये देखी चोटा सा सुबूत, क्या है? साथ दिन में आपकी किताबों की जो बिक्री हुई है, उसकी रॉयल्टी, ये चेक तो डाक से आने वाला था, अचानक मैं पहुच गया, मैंने कहा, इसे आप तक पहुचाने का सवभाग की मुझे दिया जाए, साहतिकारों ने आपकी इस किताब के बारे में जो लिखा है, वो तो आपने पढ़ाई होगा, नहीं तो, पड़ी, पबलिशर्स तो कह रहे थे कि उन्होंने रिव्यूज आपको भीज़ती है, आपे बताई न, क्या लिखा है, पहले आप ये बताईए, कि आप मेरे इस पा और शर्मा का पहला कावी संग रहे, और मुझे लगा कि वो पिछली न जाने कितनी शताब्दियों से, अपनी शैली की पिछकारी में अपने अनुवरों के सातों रंग भरे, खुली खेल रही है कर शाम को आप क्या कर रही हैं? क्यों? नंद गाव में जो म्यूजिक कानफरेंस हो रही है, उसमें मैंने चंदा जरा ज्यादा दे दिया, उन्हें मुझे उठा के पेलजन बना दिया, अगर आप मेरे साथ चलेंगे तो मेरी आबरू बच जाएगी वह कैसे? भाई, म्यूजिक की सुद्बत तो मुझे है नहीं, जहां आपको तारिफ करते वे देखोंगों मैं भी गवाबा कर दूँगा कौन आ रहा है? बता नहीं कोई रविशंकर करके पंडित रविशंकर तो नहीं है? हाँ हाँ वही पंडित रविशंकर पंडित रविशंकर आ रहा है? यहाँ तब तुम्हें जरू जाओंगी? देखे, आप सर से जरूर पूछ लीजेगा हाँ जरूर पूछ लोगी ठीक है तो फिर कल शाम को चार वजे मैं आपको लेने आजाओं दाड़ी कुँ रोग दी? मैंने आपसे छूट बोला था क्या मतलम? रमा जी ये संगीत समेलन का रास्ता नहीं है रमा जी रमा मेरी बात तो सुनी है रमा जी मैं हैरान होगी हूँ आपकी हमत देख रहा हैरान तो मैं भी हूँ रमा जी मैं ऐसा कर बैटूंगा कुछ तेर पहले सोच भी नहीं सकता था मैं आपसे माफी तुनहीं मागूँगा सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कि आप मेरी इस हिम्मत की वज़े सुन लीजे हाँ मैंने जुरूर चुट बोला लेकिन सिर्फ इसलिए कि मैं आपके साथ रह सकूँ जिया इस गुनाय की सजा बगतने को तयार हूँ लेकिन जो गुना मैंने किया नहीं उसकी सजा आप मुझे मत दीजे आपने मेरे कई पागलपन देखिया है लेकिन कभी कोई बत्तमीजी कोई बचलनी देखिया नहीं अगर मेरे दिल में ज़रा भी पाप होता तो क्या मैं आपके सामने इस तरह से रोटाकर खड़ा हो सकता था अगर मैंने आपको चाहा है तो सरफ इसलिए कि आप मुझे पवित्र बना देती है मैं सच कराऊना मजी मैं जानता हूँ कि मैं इतना अच्छा आदमी नहीं हूँ लेकिन आप में क्या मर्यादा है, क्या इज्जत है अच्छी तरह समझता हूँ क्योंकि आप में मुझे वो शक्स दिखाई देता है जो अच्छा बनना चाहता है रमाजी कुछ दिनों बाद मैं यहां सहमेशे के लिए जा रहा हूँ कहाँ? मसकत चार छे आठ साल तक शायद मैं हिंदुस्तान वापस ना लटूँ इसलिए मैं सोच रहा था कि आपके साथ एक शाम गुजारूँगा आपको दाना सुनूँगा ताकि चार छे साल उसी शाम की याद में गुजारता हूँ लेकर चलिए आपको घर छोड़ता हूँ आज तो यह तैह हो गया कि मैं किसी शरीफ लड़की के साथ शाम गुजारने लाइक नहीं हूँ चलिए थोड़ा ठहर के चलते हैं प्रादा तावन के जूने पड़े चले आओ, चले आओ चले आओ, चले आओ चले आओ, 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 चले पाजर हुई है तो ओ आप क्या दरूमे जगर घर के जिया जैसे पंजी तुड़े सावन तुने पड़े तुम चले आओ तुम चले आओ दिल में उखारा तुमें दिल में उखारा तुमें दिल में उखारा तुमें यादों के पर देश से आपी है जोजे तुमें आप मुद दर गर पे है कपजे खड़े सावन के जूले पड़े तुम चले आओ तुम चले आओ तुम चले आओ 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 आज कले आओ देखता है नहीं जरा काम था आओ काम को मारो गोली इतना भी क्या काम कि तुने शर्त की खरीत नहीं पूछी आज पंदरवान है भाई मैं व्योपारी थोड़ी हूँ साहेती क्या विद्धारती हूँ दिनों का हिसाब रखना नहीं जानता हाँ तुम मैं बता देता हूँ आज पंदरवान दिन है चार साड़े चार बजे के करीब आप घर आ जाईएगा एक रुपया लेकर बेडरू में मिलूंगा इंदर साब ने आपके लिए चित्थी भेजिये प्रमा जी आपने वादा किया है कि आज शाम की चाय आप मेरे साथ पीने वाली हैं सोचा कि आपको याद दिला कि मैं आज चार बजे आपका इंतजार करूँगा इंदर और हाँ मैं कली यहां से जा रहा हूँ साहब ने जवाब मांगा है हाँ, कैदन मैं आओंगी नमस्ति रमा अरे ओ रमा क्या है पिता जी अरे वो प्रकाश बहुत देल से आया हुआ है चाय वाय मिली है नहीं मैं तो भूली गे थी अरे लक्षे भी छुटी पर है चली मैं आती हूँ हाँ असन बेटी वो प्रकाश कह रहा था इंदर हम लोगों जैसा नहीं है उससे तेरा मिलना जिलना ठीक नहीं है और सच पूछो तो मेरी भी यही राय है पिता जी हाँ पिता जी लेला जा रहे है मैं उसे छोड़ने स्टेशन जाओ हाँ हाँ जाओ मेटी जाओ आए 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 बस आज मैं एक शर्थ जीतिया मेरे दिलने शर्थ लगाय थी कि आप नहीं आइगी और सच पूछे तो अभी वियकीन नहीं हो रहा है कि आप आईए सपनों से लगड़ा है बटिट बटिट कमाल है अभी इसे घड़ी देखने लगें देखने के लिए ज़्यादा चिची से मौझूद है जैसे केक है, पेस्ट्री है, समोसा है क्या वात है, बहुत परिशान नदर आरी हैं आप नहीं तो दरसल पिताजी से कुछ और बात बना के आये हुई है बात बनाने के क्या ज़रूत थी? पिताजी को तो आप नहीं जानते न और फिर यहाने का बात अजू कर दिया था मतलब, मतलब आप मेरे लिए बात बना कर आएं चलिए पदा तो चला कि जिंदगी में जूट की भी एक जगह है मैं तो इट पत्थर के साथ काम करते करते जैसे खुद इट पत्थर हो गया था लेकिन वो शाम जवाबगा रही थी और शाम के सन्नाटे के सिवाए हमारे बीच और कोई नहीं था तो मुझे ऐसे लगा जैसे सिमेंट की बोरियां और इंटों के धेर को हटा कर वो आदमी बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है जो आदमी मैं कभी हुआ करता था वो गाना अब फिर से सुना देंगी सर आज वी तक चाय नहीं मिली आज चाय मिलेगी भी नहीं लचिया चुट्टी पर है और रमा अभी अभी लैला को छोड़ने स्टेशन गई है लैला? वो तो बारा की गाड़ी से चले गई मैं स्टेशन किताबों का पार्सला ने गया था वही लैला से तो रमा नहीं नहीं यह तो नहीं हो सकता कि रमा को मालूम भी ना हो कि लैला कॉंसी गाड़ी से जा रही है तो क्या रमा मुझे जूट बोलकर कहीं और गई है कल कल रात कुछ ज्यादा ही हो गया थी डाली देखना कास जीजीए तुम कोई और नसर आ रहे हो कि तुम तो वाकि कोई और हो अदि भी जाने पड़ीगा अभ मैं पूछ काइसी बताओ बात क्या है प्रकाश सुम्मे मुझे जाने देजीए सर्ट प्रकाश तुम जानते हो रमा कहा गई है सब प्लीज मुझे जाने दीजी मैं पूछ रहा हूँ रमा कहा गई है यह सुनो यह अंदर कौन है? पता नहीं पर अंदर जाना मना है मतलब डॉली की छुटी? इंदर? एमेन साब तुम चुब रहा हूँ इंदर? तुम यह क्या कर रही हो? कुछ नहीं तुम्हें पकार रही थी एए तुम जाए यहां से इदर रहो इन बुलाए क्यों आई हो? बहुत दिनों से बुलाए जो नहीं इसलिए आई हूँ पको मत चलो जाओ समझी नई कहानी शुरू और पुरानी कहानी खत्म ठेरो ठेरो जरा गिनने दो रुखिया, सूजी, कमला, रानी और मैं यह कौन है? तुम्हें से जाते हो क्यों नहीं है? यह हम कहा है अगे पकार्ष? सर? सर, आप? अरे, इंदर? यहाँ, यह तुम्हेरा घर है? यहाँ, आईये नगे बड़े सभागी की बात है क्या आपकार्ष? तो रुमा, रुमा यहाँ आईये क्या? अब ओ, तो उस गाने वाली का नाम रुमा है? हाँ, हाँ, यही आईये, अंदर कमरे में है रुमा? सब, मैं, मैं तुम्हेरा मिलने नहीं आया हूँ अंदर रुमा तो यह है वो स्टेशन, जहाँ आने के लिए तुझे मुझसे जूट बोलना पड़ा हाहस में कोई खड़किया दर्वाजा हूँ जर बंद रहूंगी चलो, चलो, ज़ा णमा होगी है, मैं सब समझ ग יה, अब मेरी ज़ेगे रॉमा आगई है, तो तुम्हेरा मेरी जरूरत नहीं है चलो कुछ पैसे निकालो रकाश तो तुम सब कुछ जानते थे और फिर भी चुप रहे बता देते तो आज में अपनी बेटी को एक वेश्या और एक दवलत्मन आवारा लड़के के साथ देखने से बच जाता तुम इतना गिर गई पिताजी, पिताजी मैंने इसक कोई काम नहीं किया जिस्ट और क्या करना चाहती थी तो और क्या करना चाहती थी सर, सर पिताजी, पिताजी को यहां ले आने के लिए बहुत बहुत शुक्तिया बेश शरम अपनी कर्दूद नहीं देखती हो, प्रकाश पर इलजाम लगा रही है, छूटी प्रकाश इस मरक से मुझे ले चलो, बेटा मुझे ले चलो इंदर आज तुमने गुरु रक्षना दे दी चलो, प्रकाश चलो रमजीब आप क्यों परशान होते हैं मैं इसी लाइप थी चाहे पिलाने के लिए बहुत-बहुत शुक्तिया देखे रमजी इसमें मेरा क्या कसूर है सुनिये मैं रमजी हूँ डॉलिस उजे नहीं हूँ तुमसे हजार बार कहा कि तुम्हारे लिए एकसाइटमिन ठीक नहीं है कहा नहीं मालोगे तो एक दिन अंध्य हो जाओगे अपनी बेजी को किसी आवारा लड़के के बेडरूम से निकलते देखकर किसी शरीफ आदमी को क्या करना चाहिए कभीर समझ में नहीं आता उससे उसे पालने में कहा भूल हो गई तुम कह रहे हो आख चली जाएगी अरे बेटी चली गई तो आख में क्या रखा है कभीर अगर गर जनब ना लेती तो अच्छा होता और पैदा होगी गई थी तो आज का दिन आने से पहले मर गई होती तो और अच्छा होता अगर अगर आगल झालकर्डर्ण! शर्ट जीत लिया आपने, यह रहा आपका रुप्या है चोड़ याद आज जो कुछ भी हो गया न उसके लिए तो सर को वहां क्यों ले आया था अब रहने दे सब पाते शर्ट तो तुने जीती गे न अब रहाजी को उनका घर तो पहुचा दे वह तो उसरी वक्त बहांते चले गए थी अभी दागर ने पहुचे नहीं तो फिर कहा गए आई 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 कि खुराजी सेन आगई इसका आई अदिशा अजाए आई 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 इससे काम नहीं चले अजी इनको मशीन पर तुल्वाकर ब्रेग में बुक करवाईये सवारी गाली में कम से कम दो धाई टिकट लगेंगे क्या मत्रब अरे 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 लाला जी के आप खाने हैं तो गाओं के रिष्टे में हमारा भी कुछा को का लिए अपना टिकेट तो दिखाईए ए ए बिले तो अम चोडने आये तो खाली फ़रम टिकेट दिखाईए ना अरे निका लिए 50 पैसे और जाते वकट टिकेट ले जाए जाए का दरा दन्यवाद धन्यवाद आईए अरे यहां गाड़ी कितने दे तरुति कंगती है यहीं、 एक दो मिनिट क्यों बहुत प्यासराhost लगे हमीपैने अकहए यहीं इह तो पानी है यहीं भाझे है यहलीजियी हायद में भी दो कर आईए कि इन्चीं तो सातवाण踏ल लोग वैठों मैं आपि आता हूँ आरे आरे आरा ये वह आरद कहा गे है मिरा बैग तो ही पैँर आप किसी थी? सुनिये एक मत्रूने टिकट किद ओ छा मिरर साए आप टिक्ले बैट से जो हुधत rubbish से आते थो गे बारी बैज़कर सही है पर लिले के फैल अजिइ चिकट टिकट अब मुझे सालियां और मुह देखने की फुर्टत का यह डबलूपी पकरते पकरते ही मेरी जिन्दगी करते है यह से कोई लड़की नहीं गई लड़की देखी तो थी शाय देखी मैं जा की देखू अच्छा देख लिए टिकट की दर है कहा जा रहा यह क्या मेरे बाप का रेली वेश पीटेर छल बैठ उजा इदर यूपज में सेयर करने चले आते है इसमके सब सचुर्ड चोड़ाए नहीं जाना है जोड़ाए शूराए व्हुआ नहीं पाने पीने उत्री ती लड़की मेरा बैक लेक भाग भाग बैक छोड़कर आप पानी पीने उतरी थी समाल, लगता है आज केल भी आप लोग सतुजुग में ही रह रहे हैं आईए, मेरे साथ आईए बगरू, जरन्टीनों को चलान कर देना डबलूटी है सासुर आईए, मेरे साथ आईए आई क्यों बैटे देर खुजली हुए तुम लोगों को आईए, आईए, बैठिये तो आपका बागी सामान भी ट्रेन में रह गया होगा मैं अगले सिजन भी अभी खबर करें मेरा और कोई सामान नहीं कोई सामान नहीं? तो कै सिर्फ एक बैग के साथ आप सफर कर रही थी? जी हाँ अच्छा, तो रिपोर्ट लिखवाईए मैं रिपोर्ट लिखवाना नहीं चाहती देखिए, मेरे पास इसके सिवा और कुछ नहीं आप इसे ले लिजी और मेरे बानी करके दिल्ली का टिकेट देदीजी ठेरी, ठेरी, इस छोटे से गाम में यह कहां देखेगा? और फस कीजिए कि आपकी टिकेट का बंदो बस्त हो भी गया दिल्ली के गाली तो कल ही मिलेगी इसी वक्त और सुबह से पहले और कोई गड़े जाती भी नहीं फिर राद बर आप रहेंगी कहां? वेटिंग रूम में आजी इस छोटे से इस्टेशन पर वेट कोई करता ही नहीं तो वेटिंग रूम कहा होगा यहां पर? तो? आप एक काम कीजी पासी मेरे कॉर्टर है आज रात महीं रह लीजी नहीं नहीं आपको ख़वखा तकलिफ क्यों दू? अजी इसमें तकलिफ की क्या बात है बैंचलर आदमी हूँ अकेलर है क्या हुआ? ओ समझ गया आप सोच रही है मैं आपको खा जाओंग मैं आपको शकल से गुंडा बदमाज दिखा जिता हूँ रही है यही रही है भरी ट्रेन में आपका बैग उट गया खाली स्टेशन पर आप उट जाएंगी या मवाली बहुत है हाँ ठीक है ठीक है लल्कियों में यही तो खराबी होती है न मानने वाली बात तर से मान लेती है और मानने वाली बात कभी नहीं मानती है उसका कहा मान लिया जो बैग लेकर सतक गया और मेरा कहा नहीं मान नहीं है जो पना देरा है अरे लडकी का एक रूप बहन बेटी का भी होता और मर्द सिर्फ गुल्डा नहीं, भाई भी होता ठीक है लीजिये, लीजिये, रख लीजिये मुझसे बचने के लिए यही काफी है रख लीजिये, रख लीजिये चलिए, सोच रही है अरे मगरू, मंगर रफ्तर, अजीच चलिए, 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 चलिए यह, आई, आई, आई जगा छोटी सी है, शाय, उम्मीद पसंद आया आपको, आई आई, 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 आई यही है मेरा कौर्टर आई, एक मेरा दिया एक मेरा दिया आई, आई आई, आपको वहाँ देखा तो एकदम से वह याद आगी तभी तो आपको यहां लेकर आया हूँ क्या हो गया था मेरा पता ही नहीं चला शादी के दो मेहने पहले आद घंटा बीमार रहकर यही डबल खरावी है मुझे जरा इसा मौका मिलना चाहिए सुधा का दुख़ा लेकर बैट जाता हूँ चलिए हाद मुद्धों डालिए भूक के मारे भूले डाइड होड़ा मेरा आई आई जल्दी आई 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 यह सामने जल्दी कीजिए भूक लग रही है वक्त पढ़ने पर मैं किसी के लिए जान भी दे सकता हूँ लेकिन भूका नहीं रह सकता मगर सुनिये आज आधा पेटी खाना पड़ेगा मुझे क्या मालूम था कि आप आ रही है आप खाना खालीजी मैं नहीं खाऊंगे आप तो कल शाम की गाली से दिल्ली जा रही ही ना हाँ तो कल शाम तक के लिए मेरे लिए मेरी सुधा बन जाओ न आओ जो कुछ भी है हम दोनो भाई बेहन मिलकर खा लेते हैं आओ, बैटाओ मासुदाप मासुदाप साब कैसाब हो गया साब 85 डॉंग का एक्सिदेंट हो गया एक्सिदेंट? हाँ साब, पासकोस आगे पूल आया, ट्रॉली आ रही है तुझे तुझे तुझे, मैं आया, मैं आभी आया देखा अगवान जो करता है, ठीक करता है जिस ट्रेन में तुम सफर कर रही थी उसी का इक्सिदेंट हुआ है अच्छा, मैं चलता हूँ तुम फिकर बन करना आराम से खाना खाकर सो जाना आओ, पहले तुम बन कर लो आओ, जिली कर जिली कर जिली कर आराम से टुम एाँ येच्छ पुम एाँ प्लियों ऑम्रेची! पहले आप मेरी बात का जवाब दीजे मैंने आपको क्या बिगाड़ा था जो आपने मेरे साथ ये नाटक किया रमा जी, मैं इंदर जी, एक छोटे से शहर में मेरे एक छोटे से जिन्दगी थी बिना सपने के फिर आप आये मुझे नयने सपने दिखाने लगे मैंने आप पर भरुसा किया और फिर आइस्ता आप के तरफ बढ़ने लगे क्या, कहीं मेरा कुसूर था जिसके लिए मेरे साथ वही नाटक करते रहे जो आप दोलीजे से लड़कों के साथ करते है प्रमा जी मैं आप से सच कह रहा हूँ यह सब कुस शुरू नाटक से ही हुआ था लेकिन आपके जाने के बाद वो नाटक नाटक नेरा सचाही बन गई थी आप जानते हैं आपने मुझे किस रास्त पे धकिल दिया है मैं डॉली रुकिया तो नहीं बन सकती नंगलाल मर गया नंगलाल इंस्पेक्टर साब आई आई आप जा के फुल सुथ मिली बैठिये प्यादा पिएंगे एक गलास ठंडा पाई पिला दो सुदा एक गलास शरबत लाना दरोगा जी के लिए तो कितने मरे भाई कुल मिलाकर चोबीस चोबीस तो सबके घरवालों को तार कर दी है हाँ भाई जिनका कुछ अता पता मिला उनके घर तो तार कर दी है चंद लाशे ऐसी कुछली गई हैं जिनका पहचाना मुश्किल है एक लाश के हाथ पे तो गोदना था नाम था रमेश्वरी बेवी पताने कौन थी कहां की थी दूसरी लाश की दीचे मुकदमे के काज़ाब थे अली गड़ जा रहा होगा तारीक पर यू उसका पता चला एक कुछली वी लाश के पास एक बैग मिला उस बैग में एक खत था तुमारी रमा शर्मा फेर आप प्रोफेसर दियाशंकर शर्मा कचारी रोल पर ताब कर दो दियाशंकर तुमारा था कभी तुमु पढ़के सुना मैं किसका तार है रमा के बारे क्या है उसने इंदर से शादी कर ली नहीं तो मैं प्रकाश तुम ही पढ़के सुना दो बेता क्या हुआ क्या है प्रकाश नही प्रकाश तो यही तुम्हात तो यह। ब्रश्व व्रव कभी तुमा व्रьत कर दुमाध कबीर कबीर सब अंढे नोगता-जा आ है कबीर कबीर कभीर में अंदा हो गया कबीर कबीर मैं बिल्कु अंदा हो गया कबीर नमस्ते मामा जी नमस्ते, सुनो, मुझे ख़बर मिलिया के ननलाल के पास कोई लड़की ठेरी हुए जी हाँ तुमने देखा उसे, कौन हो? जी ये तो मालूम नहीं उमर क्या, देखने में कैसी है? पचीश-चपवीस की होगी, सूरत भी अच्छी है सूरत तो मैं बिगाडता हूँ उसकी जाके सुधा, ओ सुधा क्या भया? मेरे खपले निकाल दे, मैं तब तक नहा लेता हूँ जरा तुम नहा तो थोड़ी हो भया, नहाने का नाम करते हो अरे जिसका तनमन साफ हो, उसको नहाने के लिए पूरे पानी की दरिया की जरूरत नहीं होती है एक लोटा ही काफी है तनमन साफ हो तो क्या ये छित्रा बनियान पहनने भी जरूरी है देखो, आज अगर अपने लिए बनियान नहीं लाए ना, तो मैं शाम की गाड़े से चलिया होगा अज नहीं, मैं आज बनियान लेकर आउँगा, पक्का वादा ये पक्का वादा तो कल भी किया था नहीं, वो थोड़ा कच्छा था कौन है अरे कौन है भाई आओ, आओ, आओ ये है मेरे मामा जी, पंड़त प्रभाकर चतुर्वेदी, संगीत शास्त्री क्या नाम है तुम्हारा? सुधा शर्मा सुधा शर्मा? तुम चुप रहो, तुमसे पूछा है मैंने? क्या नाम है तुम्हारा? सुधा शर्मा प्रामण हो? जी मामा जी, पट्री क्यों बदल रहे हो? कह रहाओं की अपनी सुधा है और आपने गोत्र पूछना चालू कर दिया हे भगवान, क्या जमाना आ गया है लड़की का बहन बेटी का रूप ही भूल गए है लो मामा जी के पाउच हूँ, मामा जी के पाउच हूँ अरी आगे बल चाजान लहला बिटी का बाई बेटा? अभी अब कुछ दिल रहोगी ना बेटा? मेरा बस चले चाजान, तू जिंदगी भर ना जाओ आपकी देखबाल के लिए कोई तो हो अरे, लच्छा जो है वो वक्त के रोटे तो पका ही देती है सर्थ, अब मैं यही रूँगा आपके पास ने, इसके कोई जरूरत नहीं बटा इसके कोई जरूरत नहीं है आप मेरे पिता समान है, सर्थ अगर इस उत मने आपकी देखबाल नहीं की तो और फिर, मेरे आगे पिछी तो कोई बंदन है ही नहीं मान जाये न, चाजान प्रकाश भाईया आपके पास रहेंगे तो मुझे भी वहाँ तस्कीन होगी कि आप अकेले नहीं है इन्चाता भाईया तुम? एक बड़ी मुसीबत खड़ी हो गये भाईया मुसीबत? क्या मतलब? मामा जी मेरे बार में पूछताज कर रहे थे जूट तो बोल नहीं सकती और अरे यही तो बुड़ाबे की खराबी है जब अपनी जिंदगी में कुछ नहीं रह जाता तो लोग दूसरों की जिंदगी कुरेदने लगते है तुम फिकार मत करो दफतर में चलके बैठो, मैं अभी आया सब दीग हो जाएगा ठीकाट ठीकाट मगरू जाने लेकाली आप यहां के स्टेशन मास्टर है? जी, आपकी तारीफ? इंदर सक्सेना मैं उस एक्सिडेंट के बारे में कुछ पदा करने आया ओ, आये मेरे दफतर बैजी क्या आप जीवन भीमा से सम्मन रखते हैं? जी, नहीं बैठिये तो फिर पत्रगार होंगे किसी अख़बार के? जी नहीं, मैं उस लड़की के बारे में पदा कराने आया हूँ जो उसी गाड़ी में थी तो वह अब तक घर नहीं पहुंची? जीए वो तो नहीं पहुंची लेकिन उसके बारे में तार जरूर पहुंच है मैं रमा शर्मा की बात कर रहा हूँ क्या आपने उसकी लाश को पहचाना। साथ आट लाशे तो बिलकुल पहचानने लायक नहीं थी पर उनका बैग मिला था ना इसलिए हमने बैग मिलने से कैसे थापित हो गया कि रमा उसी दब्बे में थी देखिये, वो बैग खुद दिल्ली का टिकेट लेकर दिल्ली तो नहीं जा रहा था और ये भी नहीं हो सकता कि उसने रमा देवी का खत भी चुरा लिया हूँ कभी ये भी सोचाए कि उस तार का सर किसे पर क्या हो सकता है अरे, सहाब तार पुलिस ने दिया था, आप मुझे क्यों डाट रहे हैं यहाँ एक्सिडेंट हुआ वो यहां से कितनी दूर है कोई दस मिल कार जाती हमाह तक जी हाँ थांकियू पाप रे, यह तो दूफान मिलता अरे, सुधा सुधा हाँ बैया यहां क्यों ख़ली है, क्या बात है कुछ नहीं बैया रमा वो आदमी कौन था पड़ उसी घर में कौन-कौन है पिताजी है मैं भी उन गुतार करता हूँ रमया असरी करता उनके लिए मेरा मर जाने अच्छा है क्या बात है रमा, क्या बात है कुछ यही मेरी कहानी अब तुम बता भया इस हालत में पिताजी के सामने कैसे जाओ पर पर अब तेर तक भाजी चारा है मैं जाने वो कैसे है किस आलत में बस किस तरही पता चल जाए कि अनोने मुझे शामकाद दिया तो भाज तेरी चल दे जाओ वो मेरे बिला जिनी सकते मेरे बिला जिनी सकते अच्छा रो बत रो मैं छुट्टी लेकर चला जाता हूँ और तेरी तरफ से उनको देख कर आता हूँ ठीक है तुझे मेरे आख उपर तो भरोसा है न मैं मामा जी को समझा तुम तो उनके साथ बंबई चली जा मैं चला जाता हूँ प्रकाश मैं वहीं से आ रहा हूँ कहाँ से? वहीं जहारामा जी का एक्सिडेंट हूँ वहां किया था पहं गया था रामा जी की आत्म से मारफिव मागने है नहीं नहीं, मैं यह मानने को तयार नहीं कि रमा मार गय तेरे मानने या नमानने से होता ही क्या ह Works धीष किया तरे लिए सेक्टोर ट्रॉफियों में से 1 ट्रॉफिय। एक रुपयगा एक दूट मैं... मैं इस वक तेरी किसी बात का बुरा नहीं मानूगा पकाश तो हमेशा समझता था ना, कि मेरा दिल मेरी जैब में है मैं भी यही समझता था लेकन लेकन अब पता चला कि मेरा दिल मेरे सिने में है ग्रमा पैदा हुई तो मेरे घर वालों के मुँ उतर गए चाजान, चाय लीजे तो को लाई बेटा लच्ची कहा है वो घर चली गई चाजान और मेरी चाय दो हातों में तेन प्यालिया कैसे लाती? और साक्रिन भी नहीं है आदी प्याली मिले की बद नमस्कार प्रोफेसर दयाशंकर शर्मा जी का बंगला यही है जी हाँ मैं बहुत तूर से आया हूँ मेरा नाम है नंदलाल नंदलाल चतुरवेदी प्रोफेसर साब के दर्शन कर सकता हूँ? हाँ, क्यों नहीं? अंदर आई ही है थैंक्यू सर्व, यह नंदलाल चतुरवेदी आप से मिलने आई है प्रोफेसर अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-जीते रहो, जीते रहो बैट जाओ आपकी आँख? अंदाव हो गया हूँ कहो क्या कर सकता हूँ तुमारे लिए बस चर्माजी, आपने चरण छुने दिये यही बात है बस चाय पीने की बड़ी बुरी आदत है मुझे वो राद बराद ड्यूटी देनी पड़ती है न बिटिया अरे-वाह, आवाज सुनते ही आप ताल गई कि चाय मंगवाई है आपका भी कमाल है, रमाजी बात जोड़कर शमा चाहता हूँ पर रमाजी के बारे में बात निकालने का और कोई तरीका समझ में नहीं आया बात यह शुर्माजी, मैं उसी स्टेशन का स्टेशन मास्तर हूँ जहां से कुछ आगे बालकर यह एक्सिडेंट हुआ था रमाजी के बारे में तार मैं नहीं दिया था खेर, वो तो मेरा फर्ज था लेकिन रमाजी की लाश नहीं मिली थी सिर्फ एक हैंडबैग मिला था इसलिए तार देने के बाद भी बार बार यहीं खैल आता रहा कि शायद वो जिंदा है आपने नहीं तकलीफ उठाई ही वो एक्सिडेंट से पहले ही मर चुकी थी मेरे लिए मामा जी मामा भाईया अरे यह क्या सरपटपटपट़ की रो रही थी क्या जबाद में साथ आओ बात क्या है भाईया भाईया पिटा जी कैसे है अच्छे है अच्छे थै आपसे थी ऐसे नहीं भाईया शुरू से बताओ वह आजा कि तुमने ग्वहनते बजाई होगी फिर केसे ने दर्वाजा कुला होगा फिर तुम अंदर गए वो सोफा सेट अभी तक वही होगा बीच कमरे में उसे पर शौलोडे पिता जी बैठे होंगे उदास हाँ सोफा भी है बीच कमरे में उसे पर पिता जी शौलोडे बैठे हुए थे पर वो उदास नहीं थे ने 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 उदास तो बिलकुल नहीं थे और एक मोटी सी लड़की मुह में पान भरे बखबख किये जा रही थी क्या नाम था उसका मैं भूल गया हाँ लैला लैला उसका बाप तो उससे भी मोटा था अपने बाप को खुलकने के लिए जैसे ही वो मुटलो पल्टी तो फीक साड़ी पर गिली पली और तुम्हारे पिता जी उसको देखकर इतना जोर से हसे इतना जोर से हसे कि मैं बता नहीं तकता पता नहीं तकता फिर क्या हुआ फिर क्या होना था पिताजी ने मुझे अपने पास बिठाया लैला ने मुझे चाय पिलाई और काफी देर तक इधर उधर के बाते होती रही मेरी कोई बात नहीं हुए लो, एक अन्जान आदमी के सामने तेरी बातें कैसे करते लेकिन तु परिशान मत हो वो ठीक था और मज़े में हाँ, मैं ज़रा मामा जी से मिल किया है बेटी मामा जी आप मुझे संगित सिखाएंगे मैं सब कुछ भूलना चाहते हूँ मैं सब कुछ भूलना चाहते हूँ मामा जी पेसकी नाधी के बावरी हूं गरी आप में जी आप में जी आप को भूलना चाहते हूँ मामा जी आप में जी आप में जी राज के बावरी हूं गरी गली गली में जो पुली की लाव कुपाते बैदी है जमुना की नारे गली गली में जो पुली की लाव कुपाते बैदी है जमुना की नारे कभी मेरे कभी तेरे घर को गई शान को दूंबे दे आप ही हो गई हांके तकी राज के बावरी हो गरी तकी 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 एमुना की तकी लावरी कि झनाओ कर दो झनाओ कर झ कंतिश उत बुचच लगा व कि दो उते हैं कर दो कर दो कढ़ी यहीं पे मिले ही गया वहन चारा, बंजी बजी, पीनी बुकारा सभी कहीं पे मिल भी गवाँ वहन चारा बंजी बजी, पीनी बुकारा बंजी में ऐसे खुई वो सो गई, शाम को गुंडेते आप बुनी हो गई, आम के सकी राजी के बावरी हो गई तेल की राजी के बावरी हो गई जा शंकर की हालत अच्छी नहीं प्रकाश और अगर उसे यहां से कहीं हटाया नहीं गया, तो हालत दिगरती ही जाएगी इसका एक ही इलाज है, रामा को भूल जाना, मगर इस घर में वह रामा को भूल नहीं सकता प्रकाश, तुमसे कहीं बाहर ले जाने का बंदोस करो बंबाई से 20-30 मिल तूर मेरा एक घर खाली पड़ा हुआ है, सर कुमा ले चलू तेरे खर ले चलू? यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता क्या मैं केलाई कुने गार हूँ? तुने भी तो मेरे साथ शर्ट लगाई थी और तेरे पास तो शर्ट लगाने के कोई वज़े भी नहीं थी मेरे पास कम से कम वज़े तो है वज़े? कैसी वज़े? प्रकाश, कॉलेज में जब हम दोनों पढ़ते थे तो मैं भी तो तेही तना एक सीधा साधा लड़का था और गरीब था पिता जी की देहांत के बाद मामा जी ने मेरी सगाई कर दी लेकिन वो लड़की शादी से पहले एक अमीर लड़के के साथ भाग गई चांथा क्यों? क्योंकि पैसा उसे वो सब आराम दे सकता था जो मैं उसे नहीं दे पाता लोगों ने मेरा मजाग उड़ाया मच पर उंगलियां उठाई और मैं उसी दिन से समझ गया कि जिनदेगी में पैसा ही सब कुछ है मैंने उसी दिन से मैने शुरू करके यह दौलत पदा की और उसी मज़ाग को सूथ समेथ लोगों को वापस करने लगा वो दुलहन लड़कियों की तस्वीर जो मेरे दिमाग पर बना गई थी मैं हर लड़की में वही तस्वीर देखने लगा पर रमा जी से मिलने के बाद वो तस्वीर कब धंदी पड़ गई मुझे पता नहीं चला पर गाश रमा जी के साथ जब मैं ये प्यार का नाटक कर रहा था तो कवे करने मुझे ताज्यूब होता था कि इतना फर्स्क्लास अक्टियं में कैसे कर रहा हूँ लेकर आचानक मुझे पता चला कि मैं तो आक्टिंग करनी रहा ये तो मेरी जिन्दगी की सच्चाई बन गई है हाँ परकाश मैं मैं रमा से हर कुछ तुम्हें इस समय कर नहीं सकते परकाश सरके हालत मुझसे देखी नहीं जाती कुछलब से मेरे घर ली जाये लेकिन वो तेरी है रहान से विकार नहीं करेंगे चाह तो कह़ो की वो घर किसी दोस्त का नहीं तो कह़ता दा कि तो किसी दुश्वन डूपे और अगर यह नहीं कह सकते हो तो भी तो, उनकी इस तरह सेवा कर रहा है कोई प्राश्चित करने के लिए, क्या वो प्राश्चित करने कादिकार मुझे नहीं मिल सकता। Supply कर खर फगलम, ब्गई होlles cui है, सिदा मायाँ किदर है? किदर, किदर किदर खभाद that पहाँ किदर बन्यक्षोफ पेले हुश Mauri किदर गयाँ भाषराम नुदि भाषराम इसाब इदर से ये सब दालिकर हो? यदर शर्चर क्षे वह नहीं रोग के जिए य कर सकूetty अगर मेरा है औहाई भाषरस साब का टका एस Вас यहाँ så आगरी है .. मेरी इसल में वो ा ड़क हो जो हम जातना ज sûने जैखिके लौकुल है जसे सबू较 चारे पर हावा सुवर करो कर दो समार कारे आपके लिए उपर इंतिजम कर दिया है, फिलाल आप यही आराम कीजिए, आपके लिए चाय लाओ, पहले अपना नाम तो बताओ भई, मेरा नाम, मेरा नाम बाबुराम, वाह, बहुत प्यारा नाम है, अच्छा, बाबुराम भई, मेरे यहाँ ठेरने से तुम लोगों को कोई तकलीफ तो नहीं होगी ना, नहीं साब, तकलीफ तो आपको नहीं होनी चाहिए, चोटा साब ने हजार भार बोला, आपको पूरा अराम मिलना चाहिए, आज सुबह भी बोला है, आज सुबह? तो मु अलिफोन, टेलिफोन से बात हओए, नाम क्या है उनका? दाव मतलब मैं तो साप को छोटे साप कहता हूँ, और बड़े साप मुणा कहते थे, और मामा जी, मामा जी बताँ, सब भूरेए, अपर शाप तो हर नाम पर बोल देते थे, आसल में बड़े आजमें को बहुत सार किशन भागवान को ले लीजिए। उनका अश्टतना सतनाम थे। अश्टतना सतना कितना मालम है। कितना है। एक सवाट। मैं आपके लिए चाह लाता हूँ। सर, ओपर चलके आराम करेंगे। यह ना भे। मैं तो पहले बाबुराम के हाथ की चाह प्यूंगा। सर, मैं दो मिनिट में आता हूँ। हाँ, जाओ जाओ बिटा, जाओ। बगार्श, मैं बंबई जा रहा हूँ। डक्टर शिंगल के लिए गारे भेज़ दी मैंने। किसी चीज की जुरूत पर तो मजी फोन के लिने। और सुन, ये गारी मैं ले जाता हूँ। जिस गारी में डक्टर शिंगल आ रहा हूँ, वो तेरे ले होगी। ठीक है। ढर सक सुनु! सुनु! पुर्वाrit! कि यहां के आसपास फोन है उपार आए वो तो मुझे भी मालूम है अच्छा ऐसा करो किसी प्रोशी की यहां से इंदर को पून करतो कि मैं किसं इंदर को नहीं जानता है अरे बहुत वहें मालिक का नाम इंदर है कमाल घरते है मेरा मालिक दूपरवाला तो यह घर किसका है अगर तुमने सिजी तरह इंदर को फोन करके यह नहीं बताया, तो मैं उसे बता दूगा कि तुम मुझे बता चुक है कि घर उसका है साफ अब जेंटलमाई होके जूट बोलेंगे साफ बोलेंगे क्या बोलना टेलीफोन पे यह कहदो कि तीन-चाफ दिन में लैला यहां आने बाड़ी लैला लैला साफ तुने एक बात पूछो लैला अकेली आएगी यह साथ में मजबू भी आएगा ने आने तो अरे आगई तो आगई मेटी आओ बुलामिया कहा है वह तो साथा टुस बाद आएंगे चाजान वहाँ वो डेट्रेल सरजिनों की कॉन्फरेंस है ना मैंने भी उनसे कह दिया तुम दांत उखाड़ो जमाओ मैं तो चली अपने चाजान के पास मैं लैला भेन के पहुँचन की तार अभी विश्वा कराता हूँ जा जा अच्छा किया चाजान जो कुछ दिनों के लिए आप घर से हट गये वहाँ जी नहीं लगता था जब आदमी अंधा हो जाता है ना बेटी तो पिछले दिन मुसे बहुत साफ दिखने लगते हैं भगवान प्रकाश को खुश रखे जा जा आपने लगता है जाए लगते हैं झाल वहाँ पर वख वेड़गव प्रकाश पासाब आओ आओ ये बड़ा अच्छा हो तुम कुछ दिनों के लिए आदमी लेला मैंसर के सेवा कर सकता हूं पर उन्हें खुश नहीं कर पाता चाजान को तो आप कोई भी खुश नहीं कर सकता रमा को भूनने के लिए जितनी जिन्दगी चाहिए उतनी जिन्दगी तो आप शायद उनके पास होगी भी नहीं वो तो इसी गम में जीलेंगे मुझे उनके कोई फिकर नहीं मुझे तो आपकी फिकर है जो? मुझे क्या हुआ है? देखिए आप मुझसे अच्छा तो नहीं है सकते मैं इस वक्त रमा की सहली नहीं आपकी बेहन के नाते पूछते हूँ क्या जिन्दगी का यहीं मकसद है क्या गरबत्ती की तरह किसी की घर में जलकर आत्मी खप्म हो जाए अल्लाही समझे उस इंदर से जिसने एक साथ तीन जिन्दगिया खप्म कर दी अच्छा हूँ इंदर का सिकर तुमने खोदी निकाल दिया मैं कहीं दूनों से तुम्हें इंदर के बारे में एक बात बताना चाहता था पर हीमत नहीं पढ़ रही थी यह घर इंदर का है क्या लेकिन चालान तो कह रहती है यह घर आपके किसी दोस्त का है तो तुमसे किसने कहा कि इंदर मेरा तुश्मन है। इंदर सर्फ अपना तुश्मन है। वैसे सच कुछ हो तो इस किस्से में कुसूर, कुछ ना कुछ सभी का है। मेरा भी। आपका? हाँ लेला। और सभी प्राश्चित का रहे हैं। सर अपने हिसाब से, मैं अपने तरीके से, और इंदर अपने अंदास से। लेकिन क्या चाजा उनको मालूम है कि ये घर इंदर का है। नहीं, और उन्हें मालूम होना भी नहीं चाहिए। कभीर चाजा कह रहे थे कि सर को मैं उस घर से कहीं तूड ले जाओ। इलाज बहुत महेंगा है। मेरी माली हाला तो तुम जानती ही हो। और इंदर प्राश्चित करना चाहता था। हाई! किसी और घर के धोके में आ गए हूँ या यहीं आया हूँ। यहीं आया हूँ। यहीं आया हूँ। लेकिन आजकल बहुत कड़की चल रही है। मैं तुम्हें सिर्फ रम पिला सकती हूँ। मैंने श्राब छोड़ दिये। क्या? तुमने क्या किया? अरे यह तो कमाल हो गया। मैं अभी एक फोन करके आती हूँ। बात ऐसी है। मैंने एक फ्रेंड को बलाय था। तुम्हारे आने का तो पका पता नहीं था न? डॉली दोस्तों को बलाना छोड़ दू। इसमें कुछ रखा नहीं है। तो खाएंगे क्या? कुछ तो सोचा होगा अपने बारे में। मुझे क्या सूचना है अंदर? मैं तो अपने आने वाले कल और परसों की ख़बर आज की अख़बार में पढ़ चुकी हूँ। मैं तो एक खोटा सिका हूँ। जब तक चल जाओ। चल जाओ। डॉली में तुमसे यह कहने आया था। एक नए सिरे से जिन्दगी शुरू करो। तुम सोच लो कि क्या करना चाहती हो। बीस, पच्चिस हजार जो भी लगेंगे मैं दे तुमका। बीस, पच्चिस हजार? जिन्दगी बहुत महेंगे हो गई है इंदर। पीस, पच्चिस हजार में तो शायद दर्शन हो जाएं। दूर से। खर कोई बात नहीं। दर्शन ही सही। निकालो पैसे। तीन महीने का किराय भी बाकी है। मैं तुमारे लिए खाने पीने का कुछ बंद बस करती हूँ। सावन के छूने पड़े। तुम चले आओ। आचल न छोड़े मेरा। आगल हुई है पवन। पवन। आचल न छोड़े मेरा। पादर मुई है पवन। आगल क्या करू में जगा। भरते जिया जैते मन चीते हूँ। आपादन के छूड़े पड़े। चले आओ। चले आओ। चले आओ। जब हम मिले थे प्यार। चुम कितने नाजान थे। आओ। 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 चले आओ। तुम चले आओ, तुम चले आओ, तुम चले आओ, तुम चले आओ दीदी आओ, तुम लोग चुप रहा हो, पहले मेरी तारिफ सुन ले, आज तो तुने कमाल कर दी कितना दर्द है दीदी के आवाज में, ना भया, बिल्कुल, मामा जी इसके सुनिये, गला मेरा और दर्द का पता चल रहे इसे मैं मजाग नहीं कर रही हूँ, इतना दर्द मैंने किसी के गले में देखा है नहीं सुने सुने से पहले वो कुछ दवा जैसे थ्रोट पेंट लगा के सोना, दर्द अपने आप का मुझा अरे तुम लोग हस कर रहे हैं, खरवा बैठके गाना सीखो, चलो कर डायो, अरे वोगा बैठके गाने, चलो फर्द रहे हैं, और रहे हैं, शुदरर्शर्मा के लिए पूछे तो कहना तुम ही सुदर्शर्मा हो, और किसी के लिए पूछे तो कहना वो यह नहीं रहते लिखने बहस मत का जल्दे जाए, मैं उसे मिलना नहीं चाहते क्या बैता बेटी तुम परिशान क्यों कौना है सुधा जी है क्यों मिलना है क्यों मिलना है उनी को बताऊंगा तो बताईए मैं ही हूं सुधा शर्मा आप हैं सुधा शर्मा जी क्यों कोई अतराज है आपको जी नहीं अतराज तो नहीं है मगर हरानी जरूर है गाने में तो आपके आवाज कोईल जैसी लगती है मगर बोलने में आप रिपा करके आप मेरा वक्त खराब मत कीजिए नमस्ति अच्छा वो माना ही नहीं कि सुदाश्रमा मैं हूँ मगर वो था कौन? कौन था बेटा? कोई नहीं ममाजी नमस्ति मुझे नहीं सुनिया आपकी कुई बात ममजी भाया यह चले जाए तो दर्वा से बन कर देना और कह देना फिर यहां कभी ना आए देखिये आप मैं यहने सिर्फ एक बात बताना चाहता हूँ फिर कभी बता देजेगा मेरवाने गर के अभी आप यहांद चले जाएगे प्लीज कर देखिये जाएगे है कर देखिये कर देखिये याँ कर देखिये याँ हलो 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 किसका फोन था सर, पता नहीं, कट गया, लेकिन प्रकाश, मुझे ऐसा लगा जैसे दूसरी तरफ कोई था, बोला नहीं, फोन मिला कि बोलेगा क्यों नहीं सर, आज के लाइने बड़ी गड़बर रहती है, सुन, बड़े बंगली फोन कर, प्रकाश जी को बला, उनसे के डॉक्टर शिंगल बात करना चाहते, सर, हालो, प्रकाश जी घर में है, डॉक्टर शिंगल आपसे बात करना चाहते, प्रकाश, मैं इंदर, देख मैं जनता हूँ कि सर तरे पास है, इसलिए जो में कहने जा रहा हूँ जरा संबल के सुन, आपका ये तो, प्रकाश, रमजी सिंदा है, लेकिन देख, सर को इसके बारे में बिल्कुल पता नहीं चलना चाहिए, प्रकाश, तु यहाँ आजा, मुझसे तु वह मिली नहीं, शायद तुझसे मिल ले, ठीक है, मैं, अब या दो, किसका फोन था, प्रकाश, डॉक्टर साब का, ऐसा क्या कहा रोक्टर साब ने, जो तुम घबरा गए है, घबरा यह नहीं थे सर, कह रहे थे उन्होंने एक नया एलाइज ठूम निकालाया आपका, बहुत एकसाइड़ थे, मुझसे अभी बुलाया है, सर, लैला बेन यहीं है, आप इजाज़त दें तो मैं हूँ जरा, हाँ हूँ आओ, पर उन्छे काय देना, मेरे लिए परेशान नहों, जी सर, क्या हूँ, चाज़न की दबित तू ठीक है, हाँ, तो फिर क्या बात है, रमाजी जिन्दा है, हाँ, इंदर ने उन्हें ठून निकाला है, चाज़न को बताया, नहीं, डॉक्टर ना उन्हें हर अच्छी पुरी खाबर से दू रखने को कहा है, हाँ, पर वो इससे मिली नह देहूं, वो मुझसे भी मिलती है या मिलने से इंकार कर देती है लेला बेन, मैं वही जा रहा हूँ, तम सर के ज़रा ख्याल रखना हाँ, जरूर वीजे चाजा अरे, क्या हुआ बेटी, तू रोत हो रही है आच्रम अब बहुत याद आ रही है चाजाद भूल क्यों नहीं जाती उसे अरे जाए जाए जाए, हमसे मत बनिये जैसे के मैं चानती नहीं उसके बगार आपकी क्या हालत हो रही है एक जरा से जूट बोलने पर उसे घर से निकाल बार किया और खुछ जो दिन रात अपने आप से जूट बोलते रहते हैं, वो कुछ नहीं आप कैसे आना हुआ ये देखने आया था के अरे, आपने देखना कब से सीख लिया है जबसे लोगों ने अपनी मौत की जूटी ख़बर उड़ाना सीख लिया है बड़ी बात तो यह है पतार जी कि आपने भी देखना सीख लिया है क्या दिखा है आपने देखा कि लोगों ने सिर्फ अपना नाम ही नहीं बता खुद भी पिलकुल बदल गए है रमा जी मैस मेरा नाम सुधा शर्मा है और क्या क्या देखा है अपने और ये भी देखा कि आप अपने इस नए नाम और नए जिन्दगी से खुश भी हैं मेरे खुश होने पर तो आपको हमेशा ही इतराज रहा है मैं सफाई नहीं देना चाहता सुधा शर्मा को सफाई देने से कुई फाइदा भी नहीं है पर मैं कभी ये सोच भी नहीं सकता था कि आप इतना बदल सकती है मैंने आपको देवी जान कर पूजा पर आप देवी नहीं देवी की मूर्ती निकली जो ना कुछ देख सके ना महसूस कर सके जो लोग पत्थर के मुर्तिया नहीं है उन्होंने क्या देखा उन्होंने क्या महसूस किया पकाज जी मैंने तो सुना है सबी बहुत खुश है लोग जोर जोर से हस रहे अरे मेरे मरने का दुखे ना हो किसी को तो मरने का मज़ा है क्या है इसलिए मैं जी उठे पिता जी को बताएगा मत कि मैं जिन्दा हूँ जानकर उन्हें बहुत दुखों का कौन पिता जी मैं सुधा शर्मा के पिता को नहीं जानता रहा जी मैंने कहा ना जानता हूं तुम सुदाशर्मा हो, भोगे सिर्फ तुम्हा खयाल है कि तुम जिंदा हो तुम तो अपने पिताजी के दुखों का अपमान करके अभी-अभी मेरे सामने मरी हो अरे आप? नमस्ते नमस्ते प्रफजर साब आप कैसे हैं? जब आपने देखा था, उस सभी ज़्यादा जोर जोर से हस रही है अब रकाश जी, कितने बिगली है मत उस समय रमा की हालत ऐसी थी कि मुझसे मुझसे सच नहीं बोला गया, सच क्या मतलब? ना आप तुम्हे मतलब पूछने का अधिकार है और ना मतलब चानने का रमा आगई? नहीं प्रकाश के साथ आ रही है प्रकाश बैने सा कुछ बता दिया ने उसे? हाँ, मैंने गाड़ी को पीछी करा स्थे सानी के लिए क्लिए क्लिए है ख्याल रहे, सर को अचाना की पता नहीं चलना चाहीं कि रमाची संता है बाबुराम, पड़िजित ले नीचे वाला रूम कोईड़ी आख चाहीं नीचे वाला रूम कोईड़ी आख चाहीं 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 बाबुराम, चाहीं अचाहीं काम मैं हूँ चाजान अभी गाड़ी के आवाज सुनाई दी प्रकाश आगया जी सब प्रकाश क्या कहा तुमारे डॉक्टर ने सर वो वो डॉक्टर साहब ने जिशक क्यों रहे हो गई प्रकाश अब यह दुनिया देखने की मेरी कोई इच्छा नहीं लही डॉक्टर बेचार क्या जाने मेरी आत्मा का नासूर क्या है फिर वही बाच्चा जान अब अगर ऐसी बात आपने मेरी सेली के बारे में की तो मैं चली जाओंगी यहां से आज तो उसकी बात तूने ही छेड़ी थी बेटी मैं तो चाहता हूं कि वो मेरे सपने में भी कभी न आये और ऐसे हो कहां पाता है कभी-कभी तो लगता है वो मेरे पास आई है और कह रही है क्या कह रही है चाजान नहीं बेटी वो ना आये तो ही अच्छा है उसने मुझे इतना दुख दिया है मैं उसे कभी च्वा नहीं कर सकता देखा प्रकाश लेला रूट कर चली गई वो समझती ही नहीं के सुनो आयंदा मेरे सामने रमा का जिकर कभी मत करना अधा वो साहाब अपने बाबूराम के हाथ के चाई नहीं प्याइगे सुभे सुभे तुमारे हाथ के चाई पिये बीना मजा नहीं आता तब हो रही – तो हने मज़ा आएगा कौन है प्रकाश ? सर प्रभाकर चतुर्यदी जी है शास्त्रियसी के बहुत बड़े पंडित आपसे मिलने आए बाबुराम एक गुरुसिलाना आए नमस्कार शर्मा जी नमस्कार पंडित जी आए आए बैठिये हम यहां हवा बदलने आये थे आप भी यही है मेरी भांधी भी मेरे साथ है साहत की स्टूडेंट है और आपकी बड़ी भक्त है परनाम करके आशिरवाद लो बेटी अब आशिरवाद कहां से तू पंडित जी मैरे सब आशिरवाद खतम हो गए चीति लो बेटी तुमारा नाम क्या है बेटी सुधा क्या हुआ चाजन चाजन वही आवाज है क्या कहा आपने कुछ नहीं वह मेरी जिंदगी का एक अपिशाप है कहा रहती हो बेटी 技 युक्ट आए ऊसे भी शूपły किसे शर्मा-जी उसके बात छोड़ दीजे असके बात छोड़ सुनाओगी बेटी हाँ, सुनाओ वेटी, यह तो बड़े से भागे की बात हुआ छोटी से एक कली खिली थी में छोटी से एक कली खिली थी एक दिन बाव मेरी जोट जली थी चरावने फिर क्या हुआ पोई जाने ना, जाने ना छोटी से एक कली खिली थी एक दिन बाव मेरी जोट जली थी चरावने दिर क्या हुआ बाव जाने ना, जाने जाने उसे माली ने बड़ प्यार से पाला मस्द पवन के जुन में डाला उसे माली ने बड़ प्यार से पाला मस्द पवन के जुन में डाला आगे कहूं रहना सकूं चुप रहूं रहना सकूं फिर क्या हूँ आई जाने ना जाने ना छोक्ति से एकनी फिली थे बाव में हुआ हैे हुआ हैं जाने के बाव प्यार से बाव दुन में घा भावम रहां में आई जाए भावं के जुए रहां में जाने जाएन आया बाग में एक फूल वाला जाने उसने क्या जारू ब्राला आया बाग में आया जाने ना जाने ना छोती से कली खेली थी बाग में बाग छोड के कहता था कोई माली की आद में कली बड़ा रोई बाग छोड के कहता था कोई माली की आद में कली बड़ा रोई चच्छा धागा फूत गया फूल वाला छूत गया फिर क्या हुआ आय जाने ना जाने ना जाने ना जाने ना कुल Юर्म कंग प्री जैए कंग अगाश, लेला क्या हुआ चाजन क्या हुआ चाजन क्या हुआ तो दर्वादे के पास को मैं कोई भी तो नहीं है चाजन वो आई थी कौन? रमा आपने हाप दिखा होगा चाजन नहीं मिटी मैं मैं सच कहराम हूँ वो आई थी रो रोकर श्हमा मांगने आई थी शायद तौ श्हमा कर दीजी न infin मरने से पाफ अलका हो जाता ए क्या? वो जिंदा होती तो भी मैं उससे इतनी की नफरक कर रहा होता पर काश, वो जिंदा होती काश वो जिंदा होती बढ़े वो जिंदा हैंसर? वो जिंदा हैंसर? कुम इंदर? जिंदा हैंसर? समझा तो रमा मतलब सुधाश चरमा तुम्हारे साथ आई है जी नहीं सर वो मेरे साथ कहीं भी नहीं थी एला बेटी तुम ज़रा यहां से चली जाओ मुझे इंदर और प्रकाश से कुछ बाते करनी है जाजान नहीं बेटी मुझे कुछ नहीं होगा तुम जाओ जाओ यह बात तो मैं तुमसे बाद में पूछूँगा प्रकाश के तुमने मुझे इंदर सक्सेना के घर में क्यूं रखा मेरे अन्देपन का यूँ अपमान तुमने क्यूं किया सर पस इंदर जी आप ही के घर में आपको ये पूछना आजीब तो जरूर लगेगा पर क्या मैं ये पूछ सकता हूँ क्या आप मुझसे क्या चाहते है आपको आप ही के एक बात याद दिलाना चाहता हूं सर राम चरित मानस पर एक लेक्चर देते वे आपने कहा था कि जिस तरह किसी गंदी जगह जाकर थूप मैली नहीं हो जाती उसी तरह सीताजी भी कभी मैली नहीं होई थी कहना क्या चाहते हो कहना ये चाहता हूं सर कि राम चरित भी थूप है अगर आप ये समझते हैं कि मेरा घार एक गंदी जगह थी तो भी वहाँ जाकर रमाची अपवित्र नहीं हो गई अच्छा, तो तुम मुझे सिखाने आया हो? नहीं सर, सर्फ इतना कहने आया हो कि हम लोग उने जो कुछ भी किया वो एक खेल था, पागल पन था ऐसा कुछ नहीं था जिससे आपका सर नीचा हो और अगर आप इसे जूट भी कहेंगे तो वो चोटा सा जूट आपके बुढ़ापे को यह हक नहीं देता कि आप उनकी जिन्दगी के शीशे पर पत्थर मारे बस इतना ही कहने आया है था पकाश, अभियाद कुछ मत पूछिए सर्थ पहले मुझे एक बात पूछ लेने दीजिए आपका हाथ मेरे सर पे है कहिए क्या मैं जानते पूछते कोई गलत कोई बुरा काम कर सकता हूँ नहीं प्रकाश, तुम ऐसा कभी नहीं कर सकते एक तुम ही हो जिसने जिन्दवी पर मेरे विश्वास को जिन्दा रखा है तो फिर बिना कोई सवाल किए मेरी दो बाते मान लिजी सर्थ रमजी को शमा कर दीजिए और इंदर से उनकी शाथी कर दीजिए क्या हो ले लबन कुछ नहीं आप दोनों की शदी तक में रुक नहीं पाऊंगी न इस दुख से रोना आ गया मुझे इंदर जी आप तो प्रकाश बिया की जिगरी दोस्त है न तो बता सकते हैं आप उन्हें इस उमर में अतने दुख क्यों जिलने पड़ रहे हैं किस पाप की सजा मिल रही हैं उन्हें मैं बता सकती हूँ दो पाप किये हैं उन्होंने एक तो ये कि वो एक बहुत शरीफ इंसान है और दूसरा वो रमा को जी जान से प्यार करते हैं क्या प्रकाश रमा जी से आप सच्टो करें न खेरा बेंड इंदर जी आपको अपने जिगरी दोस्त के बारे में इतना भी नहीं मालूम इतना भी नहीं मालूम कि जब कुई अपने मैंबुबा से गहरा और सच्चा प्यार करता हो तब ही तो वो उसके बारे में एतनी यकीन के साथ ऐसी शर्त लगा सकता है क्योंकि आप रमा जी भी प्रकाश से वो तो मैं नहीं जानती लेकिन रमा प्रकाश वया की बहुत इज़त करती थी और अब तक शायद वो इज़त प्यार में बदल चुकी होती अगर आप अपनी मक्खन की जुबान लेकर बीच में आ गय होते जो कंनिते जो मुझे रोन वोारी वी परने वारे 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 उरे जोरो जारे वारे! आजां, आजां! कर दो कि जो तो चाहा! हलो, हमे ले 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 लेक? लेला बेन में इंदर कल अचानक आप चलेगें के चाजान मामा जी सब पूछ रहे थे शादी का इंतिजाम नहीं करना पड़ेगा लेला बेन कल ताड़े आठ नौ बजे के बीच आप प्रकाश और रमा जी को लेकर यहां आ सकती बहुत रूरी काम है देखिये आपके इंदर भहिया की आखरी इल्दिजा है आएंगी न अच्छा आईए आईए सामने जाकर दाहे में मुड़ जाईए आप लोग एक आएक यहां कैसे आगए आप यह तो कहा था आप यहां मगर फोन करके आना चाहिए पलाए किसलिए सुना अब तूने मेरी शादी तह कर दिये तू रा इडियेट का इडियेट अरे मैं एक दौलत मंद आदमे हूँ शादी करनी होती तो लड़कियों की कमी सी क्या है इस दुनिया में प्रगाश तुद जानता है कि मैं एक ठेकेदार हूँ हर काम ठेके पर करता हूँ जो चीज पसंद आई दाम पटाया मोल तोल किया और लेली अब रमाजी कोई लेलो तूने शर्ट लगाई थी कि ये हवा नहीं लगने देंगे अपनी लेकिन मैंने तुमसे कार था कि ये पंदरा दिन के अंदर अंदर ये मेरे बेडरूम में नजर आई क्यों? दिखला दिया कि नहीं? हाँ? आप क्यों खड़ी रह गएं? इंदर भाई उन लोगों के सामने तो आपने बहुत अच्छी आक्टिंग कर ली लेकिन मैं समझ गई लला बैन ये बाद तुम्हारे मारे बीची रहनी चाहिए ऐसा ही होगा इंदर भाई ऐसा ही होगा ख़दा आफिस लोली लोली प्रूज कर दो. जिसे जिसे आना था कर चला के डॉली, प्रकाश, लेला, रूमा अब ना कोई आएगा ना कोई जाएगा सहाब सहाब क्या है प्रकाश भया यह चिक्षी ले गए इंद्र मैं कुछ दिलों के लिए पाहर जा रहा हूँ हैटिम तो तुने इस बार भी अच्छे की थी पर मेरे लिए तेरी कुर्बानी फजूल हो गए तेरी और लेला की बाते मैंने और रमाजीने सुन ली थी रमाजी से मेरी बात हुई थी वो सिर्फ मिरी इजट करती हैं और कुछ नहीं इसलिए उनसे मेरी शादी का सवाल ही नहीं पैदा होता उनने अगर किसी से प्यार किया है तो सिर्फ तुझ से अब सब की भलाई इसी में है कि तूरमाजी से शादी कर ले अगर मेरे बार में सोच कर तेरा जमीर तुझे परिशान करे तो कह देना चुप रहो जुर्माना भरगा हो तेरा प्रकाश रमा मेरा मानी हूँ मैं तो चंदिगे एक रुपया हूँ जिसे आप प्रकाश जी को देना चाहते है और प्रकाश जी आपको मेरे ना तो कोई मर्जी है ना तो कोई जिंदिगे प्रमाज मैं कमाल की बात है शर्ट लगाएं आप दोनों और हारू में चुर्म करें आप दोनों और चुर्म ना भरू मैं चलो सर के पास चलें शुक्रिया मैं इस शेहर के रास्ते जानती हूँ खुदे चले जाओंगे मेरा मा तो है मेरे साथ ही चलना पड़े क्योंकि पिदाजी से हम दोनों के एक साथ आशिर बाच चले ना क्योंकि जाओंगे तो है झाल कैसा क्योंकि तो हुआ तो है यह क्योंकि क्योंकि तो तो झाल झाल